जो समस्या का समध्हान वो कैसे निगले क्योंकि अब तो रेलवे में साफ साफ ये सुर में कहती है कि समस्या का हल होगा प्रिक्षा रद कर दी जाएंगी ने जो अभी इस्टेप लिया है अगर ये उसको वह अठारा तरीक को ले लेता है जो हम लोगों ने आठ मिलियन ट्व लेकिन और बी ने एक अच्छा इस्टेप लिया है कि उसने सारे स्टूडेंट से अपनी सुझाव 16 फरवरी तक मांगा है और हर एक और बी से कहा है कि वह लोग अपनी रिपोर्ट चार मार्स तक दे इसके बाद क्या होगा तभी का सकते हैं अभी कमेटी बैठाई गई है मेंबर की कमीटी है रेलवे को यह काम पहले कर लेना चाहिए था ऐसा विवाद नहीं होता दोहजार उन्नीस की वेकेंसी में जो नोटिफिकेशन आया था उसको आचानक आप 15 दिन पहले कहिएगा तो थोड़ा सा मिस अंडरस्टेंडिंग लोगों में होगा ही दखता है कि चुकि प्रतिष्टित मीडिया से हैं आप लोग आप लोग की जिमेदारी बनती है कि मतलब चीजों को सही माइने में पहुंचाएं देखे हम लोग हैं जो रोक के रखे हैं आप अगर हमारे चीजों को देखें हमारी यूटूब को एक हफ्ते से फ्रीज कर लिया गया है ज उनने सबको बंद कराए कि आज शबी जनवरी को कुछ नहीं होना चाहिए और रेलवे ने कमिटी जारी किया रही बात खांसर ने किया काम करते हम चूप हो जाते हैं तो अंदोलन भी चूप हो जाना चाहिए खुद पढ़े लिके लोग हैं डीम साब भी गय थे रेलवे मे उनका खुद का इस्टेटमेंट है कि लीडरलेस यह अंदोलन चल रहा है तो इसमें खांसर कहां से आ जाते हैं कि जो कुछ कोचिंग संस्थान है जिनके सिंशक द्वारा किया जा रहा है उसमें आपका भी नाम दिया गया है पटना के डीम साब जो चंसेकर सिंग यह बहु कि एक टीचर गलत बोल सकता है कि आप पूरे हिंदुस्तान के टीचर और स्टुडेंट गलत नहीं बोलेंगे यह अंदोलन जो उग्र हुआ इसके पीछे आरारवी का सेकंड डीसीजन खराब था एक्चुली एंटीपीसी के लड़के कम थें वो राजिंदर नगर पे रहें अब उनसे मेंस का एक जाम लिया जाएगा बताएं 2019 में फरवरी में एक्जाम है 15 दिन पहले कहिए गा कि आप से मेंस का एक जाम लिया जाएगा चो दो देड़ करोड लड़के घर में बैठेते वो और गनाइस तरीके से बीना किसी प्लान से सीधे चले आए जिस में लगे हैं लेकिन देड़ करोड लड़कों को आप अचानक प्रभोग कर दीजेगा तो यह आरार भी को सोचना चाहिए कि एक अकेला टीचर देड़ करोड लड़कों को कैसे समालेगा कि अधिश्याओ